Welcome to our channel. Friends, इस वीडियो में हम बात करेंगे mopup round कट ऑफ के बारे में। टोटल कितनी वैकेंट सीट्स है दोस्तों, 400 नंबर में आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है दोस्तों, कैसे वो भी बताऊंगा। State round two cut off कितनी कम रह सकती है दोस्तों, साथ में BDS BMS की cut off first second round में क्या रही है, फाइनल राउंड में कितनी रह सकती है, 500 से कम रहने वाली है दोस्तों, ये भी मैं बता देता हूँ। NEET 2022 ExamDate क्या ट्वेंटी सिक्स ऑफ जून है या फिर एक्सपेक्टेड डेट क्या है, इस वीडियो में दोस्तों आप सभी को इन सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे। मतलब कि ये वीडियो मैं उस पर्पज़ से बना रहा हूँ कि एक वीडियो के अंदर आपको सब चीज़ों का पता चल जाए और आप ये वीडियो देख करके अपनी पढ़ाई पर फोकस कर पाओ, ज़्यादा जो है आपको जो है डाइवर्ट होने की ज़रूरत ना पड़े। तो दोस्तों इस वीडियो में इन सभी बातों के सवालों का जवाब मैं आपको दूंगा। उससे पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और जितनी ज़्यादा हो सके दोस्तों शेयर कर दें। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको मोपअप राउंड की सीट्स के बारे में बता दूं। 2500 प्लस आपकी सीट सबकी बार रहने वाली है मोपअप राउंड की। बहुत ही अच्छी खासी सीट है, पहली बार मोपअप राउंड कंडक्ट करवाया जा रहा है दोस्तों। आपकी फर्स्ट टू राउंड्स की कट ऑफ मैंने बता दी है, ये मोपअप राउंड की आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है, ये आपकी स्ट्रे वैकेंसी राउंड की रह सकती है, ये जनरल कैटेगरी है, ये युवा, ये जो है आपकी ओबीसी कैटेगरी है और ये आपकी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है और ये आपकी एससी है और ये एसटी कैटेगरी है। तो ये आपकी कट ऑफ एक्सपेक्टेड रह सकती है, जहाँ पर 598 general category, 592 OBC category, EWS की 593, या इधर एक दो नंबर का ऊपर नीचे हो सकता है। एससी कैटेगरी 486 एंड एसटी की 470। जनरल कैटेगरी में स्ट्रे वैकेंसी में four five ninety three, five eighty six, five eighty seven, four eighty and four sixty three, ये आपकी mop up and stray vacancy round की कट ऑफ रह सकती है। जो जो कट ऑफ हमने अभी तक बताई है वो एग्जैक्ट एक दो नंबर का वेरिएशन जरूर दिखा है, लेकिन उतनी ही कट ऑफ रही है। तो दोस्तों अगर आपके इतने नंबर है तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड तक आप जरूर अप्लाई कीजिएगा। और जिनको जो है फ्री एग्जिट लेना था सेकंड राउंड में, वो लेके मोपअप राउंड में दस हज़ार रुपये दे करके वहाँ पर जो है प्रक्रिया में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ BDS की कट ऑफ। BDS की दोस्तों फर्स्ट और सेकंड राउंड में ये कट ऑफ रही है, expected cut off final round के लिए मैंने बनाई है ये 564 अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए 558, ईडब्ल्यूएस के लिए 555, एससी कैटेगरी के लिए 438 और एसटी कैटेगरी के लिए 425। इसके बाद दोस्तों आपकी जो बीएमएस की कट ऑफ है दोस्तों वो रही है फर्स्ट राउंड की 533, ओबीसी की 530, ईडब्ल्यूएस की 529, एससी कैटेगरी की 470 और एसटी की 396। तो दोस्तों जो बीएमएस की कट ऑफ है ये फर्स्ट राउंड कितनी है, तो सेकंड एंड मोपअप राउंड में दोस्तों और स्ट्रे वैकेंसी राउंड में ये कट ऑफ जो है 500 के नीचे आ जाएगी general category. बाकी कैटेगरी की तो आनी है ही है, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ जो है वो 500 के नीचे आ जाएगी, ठीक है। और अगर दोस्तों आप बीएचएमएस करना चाहते हैं तो 481 अभी जनरल कट ऑफ रही है, तो ये 400 के राउंड भी आपकी कट ऑफ या सवा चार सौ के राउंड आपकी कट ऑफ आ सकती है स्ट्रे वैकेंसी तक। तो बीएचएमएस दोस्तों आप गवर्नमेंट कॉलेज से कर सकते हैं। ओबीसी की ये कट ऑफ है, ईडब्ल्यूएस की ये है 383, एससी कैटेगरी 327, एसटी कैटेगरी। इसके बाद दोस्तों NEET 2022 की Exam Date क्या रहने वाली है, तो आप सभी जानते हैं दोस्तों थर्ड ऑफ जुलाई को क्या होना है आपका जेई एडवांस, थर्ड ऑफ जुलाई को जेई एडवांस होना है। और हमेशा दोस्तों लास्ट वन से टू ईयर में आप देख, देख रहे होंगे कि जेई एडवांस के वन वीक पहले जो संडे आता है उस संडे को एग्जाम होता है आपका नीट का। किस चीज़ का दोस्तों, नीट का। तो उस हिसाब से दोस्तों ये मान के चल सकते हैं कि 26 जून को आपका NEET 2022 कंडक्ट करवाया जा सकता है। ये तो है दोस्तों एक एनालिसिस के साथ कि 26 जून को आपका एग्जाम हो सकता है, लेकिन हो सकता है कि आपका एग्जाम दोस्तों मिड जुलाई, मिड जुलाई भी क्रॉस कर जाए, मिड जुलाई के बाद भी आपका एग्जाम हो सकता है, आपका मिड जुलाई के बाद एग्जाम पोस्टपोन हो सकता है। तो दोस्तों ये भी कंडीशन है। ऐसी कंडीशन क्यों है दोस्तों, क्योंकि आपके जो एग्ज़ाम फॉर्म आने वाले हैं, एप्लीकेशन फॉर्म आने वाले हैं, वो अप्रैल के लास्ट तक आने की संभावना लग रही है। तो दोस्तों मई, जून और जुलाई तीन महीने या दो महीने तो मिनिमम ले ले जाते हैं एग्ज़ाम फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म से और Exam Date के बीच में। तो इसलिए हम कह रहे हैं दोस्तों कि आपका एग्ज़ाम जो है वो प्रोबेबल जो एक एनालिसिस के साथ बताएं तो ट्वेंटी सिक्स ऑफ जून को कंडक्ट करवाया जा सकता है, नहीं तो दोस्तों लग यही रहा है कि मिड जुलाई के बाद ही आपका एग्ज़ाम होगा। तो उसी को देखते हुए दोस्तों मैंने एक जो है वीडियो बनाई है, आप प्लेलिस्ट में जाके देख लें, एग्ज़ाम स्ट्रेटजी बताई है, मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दूंगा, एग्ज़ाम स्ट्रेटजी लास्ट 120 डेज की, आप वो देख लीजिए। मैंने आपको वाइट बोर्ड पर अच्छे से समझा रखा है कि कैसे आप यहाँ पर अच्छे मार्क्स लेके आ सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा कि आपको जो है इन सभी सवालों के डाउट मिल गए होंगे। और 400 नंबर में दोस्तों गवर्नमेंट कॉलेज की बात कही मैंने, वो है बीएमएस या बीएचएमएस अगर आप कर रहे हैं, और अगर आप general OBC SC ST category में से हैं तो आपको जो है वहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। Mop up and stray vacancy round तक के लिए आपको वेट करना होगा। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। साथ में दोस्तों एक बात और, स्टेट राउंड टू की कट ऑफ भी कम रहेगी, उसका कारण क्या है दोस्तों, उसका कारण यही है कि मॉपअप राउंड और स्ट्रे वैकेंसी राउंड होना है, तो उसको देखते हुए वहाँ पर जो है कम ही पार्टिसिपेट करेंगे। एक बार एनालिसिस करके मॉपअप और स्ट्रे वैकेंसी का वेट करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू।